तो फाइनली दोस्तों आप लोग देखोगे reliance industries ने अपने क्वार्टर रिजल्ट्स डिस्क्लोज कर दिए हैं। तो कैसे रहे हैं क्वार्टर रिजल्ट्स और साथ में क्या डिविडेंड की अनाउंसमेंट की है। तो यहाँ पर देखोगे कंपनी ने जो डिविडेंड की अनाउंसमेंट की है वो है दस रुपये पर इक्विटी शेयर से। तो चलिए भाई आप देख लेते हैं इसके रिजल्ट्स कैसे हैं। रिकॉर्ड डेट वगैरह कंपनी ने अनाउंस नहीं की भी, आगे जो इसकी एजीएम होगी ना उसके अंदर कंपनी ये रिकॉर्ड डेट वगैरह भी डिसाइड कर लेगी। तो चलिए आप देख लेते हैं भी आखिरकार रिजल्ट्स कैसे हैं। मार्केट एस्टिमेट से भी इसको जो अभी कंपेयर करके देखेंगे क्या वहाँ से आ, कैसे रहे हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखो कंसोलिडेटेड स्टेटमेंट देखने जा रहे हैं ऑल फिगर इन रुपीज़ करोड़ में, या आपको क्वार्टर एंडेड और या आपको जो है अभी ट्वेल्व मंथ एंडेड रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। टोटल इनकम की अगर बात की जाए तो दो लाख पैंतालीस हज़ार दो सौ उनचास करोड़ की होते हुए नजर आई है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में क्या थी दो लाख इकतीस हज़ार आठ सौ उनतालीस करोड़ और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में दो लाख उन्नीस हज़ार एक सौ चालीस करोड़। यानी कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पर इनकम में जबरदस्त जंप रहा है, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी हमें इनकम में काफ़ी अच्छा जंप देखने को मिल रहा है। और ये रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से हमें देखने को मिला, जहां पर हमें एक अच्छा खासा इंक्रीजिंग देखने को मिला भाई। ठीक है, रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में आप लोग देख सकते हो ये वाला, ये अभी रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन जो कि सेकंड क्वार्टर में सेकंड लाइन में आपको देखने को मिल रहा है नीचे से, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो। और इसके बाद आप लोग देखोगे नाइन ट्वेल्व मंथ हंड्रेड में जो कि नौ लाख तीन हज़ार पैंतालीस करोड़ से इंक्रीज होकर नौ लाख तीस हज़ार पाँच सौ बावन करोड़ पर होते हुए नजर आया। तो ओवरऑल इनकम काफ़ी अच्छी हुई है। अर्निंग पर शेयर के साथ साथ आप लोग देख टोटल एक्सपेंस, एक्सपेंस की अगर बात की जाए तो अब की बार जो एक्सपेंसेस हमें देखने को मिले हैं दो दो लाख सत्रह हज़ार पाँच सौ उनतीस करोड़, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में आप लोग देखोगे दो लाख छः हज़ार छः करोड़ के और वहीं प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में एक लाख पचानवे हज़ार एक सौ अस्सी करोड़ के। ईयर ऑन ईयर बेसिस और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस दोनों जगह से आप लोग देखोगे एक्सपेंस भी बढ़े हैं, बट रिवेन्यू जो है इसके एक्सपेंस से कहीं ज़्यादा है। इसका मतलब कंपनी ने फिर से प्रॉफिट बनाया है। कितना प्रॉफिट है चलिए देखते भी। Net profit for the period अगर बात करें तो अब की बार जो कंपनी ने प्रॉफिट डिस्क्लोज किया भाई वो है इक्कीस हज़ार दो सौ तिरतालीस करोड़ का, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में उन्नीस हज़ार छः सौ इकतालीस करोड़ था और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर से कंपेयर करें तो वहाँ पर इक्कीस हज़ार तीन सौ सत्ताईस करोड़, यानी कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पर आप लोग देखोगे सौ करोड़ के करीब प्रॉफिट्स टूटे हैं, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर प्रॉफिट्स में काफ़ी शानदार जंप रहा है। और वहीं आप लोग देखोगे भी ट्वेल्व मंथ हंड्रेड में भी चौहत्तर हज़ार अठासी करोड़ से प्रॉफिट उछलकर सेवेंटी नाइन थाउजेंड ट्वेंटी करोड़ पर पहुंचते हुए नजर आए। तो प्रॉफिटेबल रिजल्ट्स है भाई इसके, ठीक है। उसके बाद आप लोग देखोगे भी अर्निंग पर शेयर यानी कि ईपीएस, तो ईपीएस कैसा है वो यहाँ पर आप लोग देख रहे हो अट्ठाईस रुपये दस पैसे रहा, जबकि प्रीवियस में क्या था अभी पच्चीस रुपये बावन पैसे और प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में अट्ठाईस रुपये सैंतीस पैसे इसका अर्निंग पर शेयर हमें देखने को मिल रहा है। और इसी के साथ आप लोग देखोगे भी डेट टू इक्विटी रेशो जो है वो कैसा रहा है, तो डेट टू इक्विटी रेशो आप लोग देखोगे भी प्रीवियस के मुकाबले ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो कम है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर पॉइंट वन परसेंट के करीब, पॉइंट वन के करीब हमें जो है अभी ये इंक्रीज होते हुए नजर आया है, ठीक है। उसके साथ साथ आप लोग देखो भी ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कैसे रहे हैं। अभी ऑपरेटिंग मार्जिन की अगर बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हो ये जो हमें ऑपरेटिंग मार्जिन देखने को मिल रहे हैं प्रीवियस के मुकाबले कम हुए हैं, ठीक है। नेट प्रॉफिट मार्जिन आप लोग देखोगे भी प्रीवियस के मुकाबले, प्रीवियस क्वार्टर के मुकाबले इंक्रीज है, लेकिन प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर के मुकाबले वहाँ से कम होते हुए नजर आए हैं। इन्वेंट्री वगैरह ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। अब आपको दिखाते भी टोटल एसेट्स वगैरह कैसी रही हैं। टोटल एसेट्स की अगर बात करें तो प्रीवियस के मुकाबले एसेट्स हमें इंक्रीज होते हुए नजर आई हैं, जैसा कि देख सकते हो भी सोलह लाख सात हज़ार चार सौ इकतीस करोड़ से इंक्रीज होकर सत्रह लाख पचपन हज़ार नौ सौ छियासी करोड़ पर पहुंची है। उसके बाद बोरोइंग की अगर बात की जाए, यानी जो कंपनी के ऊपर कर्ज वगैरह है शॉर्ट टर्म में लॉन्ग टर्म में वो कम हुआ है फिर नहीं, तो वहाँ से आप लोग देखोगे भी कंपनी के ऊपर कर्ज इंक्रीज हुए हैं, जो कि एक लाख तिरासी हज़ार एक सौ छिहत्तर करोड़ से दो लाख बाईस हज़ार सात सौ बारह करोड़ पर पहुँचे। और वहीं आप लोग देखोगे भी शॉर्ट टर्म में भी और लॉन्ग टर्म में भी दोनों जगह शॉर्ट टर्म में आपको जो है अभी कम होते हुए नजर आए हैं, जो एक लाख तीस हज़ार से कम हुआ लॉन्ग टर्म में, सॉरी एक लाख एक हज़ार नौ सौ दस पर पहुंचा है। तो ये इसके रिजल्ट्स हैं। चलिए भाई अब कंपेयर करते हैं इसको, इसके जो मार्केट एस्टीमेट है उससे। अगर मार्केट एस्टीमेट से करें कंपेयर भी reliance के रिजल्ट्स को, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो भी मार्च क्वार्टर में कैसा जो अभी एक्सपेक्टेंस किया गया था इससे, तो दो लाख छत्तीस हज़ार करोड़ के आसपास का इसका रिवेन्यू एक्सपेक्ट किया गया था, जो कि रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से आया अभी दो लाख चालीस हज़ार करोड़ के आसपास। यानी कि जो रिवेन्यू है उसके मामले में कंपनी ने एक्सपेक्ट रिजल्ट से बीट किया है। और वहीं अगर बात की जाए एक्सपेक्टेड ईपीएस अर्निंग पर शेयर की, तो उनतीस रुपये छियासी पैसे का एक्सपेक्ट किया गया था, लेकिन आया कितना है अट्ठाईस रुपये के आसपास, यानी कि अर्निंग पर शेयर टूटे हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी प्रॉफिट मार्जिन टूट रहे हैं, ईपीएस वगैरह जो है ये आप लोग देखोगे भी डाउन आए हैं इसके एक्सपेक्टेड रिजल्ट से, तो स्टॉक के ऊपर नेगेटिव, नेगेटिव असर आ सकता है। और बाकी देखते भी मार्केट में कैसा माहौल बनता है उस हिसाब से कल के माहौल स्टॉक में बनेंगे। And thank you for watching the video.